हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनम जैन आज आप सभी के लिए फिर से लेकर आ गई हूँ एक नई कहानी। कहानी का नाम है मैं बहुत बुरा पति हूँ। कहानी आप सभी को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मिलती रहेंगी आप सभी को नई नई कहानियाँ देखने के लिए। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, इससे मुझे मिलती है नई नई कहानियाँ लिखने के लिए प्रेरणा। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। निखिल, नाश्ता तैयार है, आप आकर नाश्ता कर लीजिए, राशि ने अपने पति निखिल से कहा। निखिल जब नाश्ता करने बैठता तो कहता, तुम्हारे हाथों में तो जादू है, ना जाने कौन मूर्ख होते हैं जो कहते हैं शादी नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं तो कहता हूँ शादी जरूर करनी चाहिए। मूर्ख होते हैं वही लोग जो अपनी पत्नी की बुराई करते हैं, मैं तो कभी नहीं कर सकता। आखिर भगवान ने मुझे इतनी अच्छी पत्नी जो दी है। राशि मुस्कुराते हुए कहती, वैसे आप मक्खन बहुत अच्छे से लगा लेते हैं, मीठी मीठी बातें करना तो कोई आपसे सीखे। बहुत हो गई मेरी झूठी तारीफ, जरा घड़ी की तरफ देखिए, आपके ऑफिस का टाइम हो रहा है। निखिल घड़ी की तरफ देखकर कहता है, अरे टाइम तो हो गया, आज तो ऑफिस जाने में लेट हो जाऊंगा। राशि अब मेरी तारीफ नहीं करेंगे? निखिल, आपकी तारीफ करने में तो एक जन्म कम पड़ जाएगा, लेकिन यदि समय से ऑफिस नहीं पहुंचाना तो बॉस जरूर दूसरा जन्म याद दिला देंगे। अच्छा बाय, निखिल राशि से कहता और भागते हुए जाता। राशि के चेहरे पर मुस्कान आ जाती। राशि अपने घर के कामों में लग जाती। राशि और निखिल की शादी को अभी सिर्फ दो महीने ही हुए थे और प्यार बहुत गहरा था। वैसे निखिल जितनी मीठी बातें कर लेता था उतनी ही मीठी उसकी आवाज़ थी। उसकी आवाज़ का हर कोई दीवाना था, लेकिन निखिल इस बात से अनजान था कि राशि भी बहुत अच्छा गाना गा लेती है। आज रात जब निखिल जब ऑफिस से आता तो बहुत देर हो चुकी थी। निखिल सोचता, राशि सो चुकी होगी, उसकी नींद क्यों खराब करूं। वह अपने बैग में से दूसरी चाबी निकालता और जब दरवाज़ा खोलकर अंदर जाता तो वह राशि को देखकर हैरान रह जाता, क्योंकि उसने राशि का ये रूप आज के पहले नहीं देखा था। और वह राशि से गुस्से में कहता, तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई। राशि हिचकिचाते हुए कहती, क्या हुआ निखिल, मैंने आपसे क्या छुपाया? निखिल गुस्से में कहता, यही कि तुम्हें गाना गाने का शौक है। राशि घबराते हुए कहती, भाई निखिल मैं आपको बताना चाहती थी लेकिन। निखिल, लेकिन बेकिन क्या? और बहुत जोर से हंसने लगता और कहता, अरे मैं तो मजाक कर रहा था, मुझे तो अच्छा लगा यही जानकर कि तुम्हें भी मेरी तरह गाने का शौक है। निखिल कहता, एक बात बताओ, तुमने अभी तक अपना यह टैलेंट छुपा कर क्यों रखा? राशि, मुझे डर लगता है किसी के सामने गाना गाने से, ऐसा लगता है कि सामने वाला मुझ पर हंसेगा। निखिल, अच्छी मूर्ख हो तुम, इतना अच्छा गाना गा लेती हो और दुनिया से छुपा रही हो। अरे तुम्हें तो अपने हुनर को सबको बताना चाहिए। राशि कहती, नहीं मुझसे नहीं हो पाएगा। निखिल मन में सोचता, तुम्हारा ये हुनर मैं छुपने नहीं दूंगा। और एक दिन जब निखिल और राशि निखिल के दोस्त के यहाँ पार्टी में जाते तो निखिल के दोस्त कहते, यार पार्टी बहुत बोरिंग लग रही है, तू कुछ सुना दे, मज़ा आ जाएगा। निखिल कहता, आज गाना मैं नहीं, मेरी पत्नी राशि सुनाएगी। तभी सब कहते, तो तेरी तरह गाने का शौक भाभी जी को भी है। निखिल मुझसे भी अच्छा गाना गा लेती है। अच्छा तो भाभी जी आप ही कुछ सुना दीजिए, निखिल के दोस्तों ने कहा। राशि मना करती, तभी निखिल की दोस्त की पत्नियां कहती, अरे राशि क्यों शर्मा रही है, सभी अपने तो ही यहाँ, एक अच्छा सा गाना सुना दे। राशि निखिल से धीरे से कहती, मुझे डर लग रहा है। निखिल राशि का हाथ पकड़ता और पूछता, अभी डर लग रहा है? राशि मुस्कुराते हुए कहती, नहीं। निखिल कहता, तो फिर कुछ सुना दो। राशि अपनी सुरीली आवाज़ में बहुत मीठा गाना सुनाती और सब राशि की बहुत तारीफ़ करते, जिसे सुनकर निखिल और राशि बहुत खुश होते और सब राशि की बहुत तारीफ़ कर रहे थे। निखिल भी राशि की तारीफ़ से खुश था और राशि के अंदर का डर कहीं भाग चुका था। अब वह खुलकर कहीं भी गाना गा सकती थी। राशि बहुत खुश थी कि उसे इतना अच्छा जीवन साथी मिला जो हर वक्त उसके साथ है। लेकिन कहते हैं ना, खुशियों को नज़र लग जाती है। राशि की खुशी तो उसके पति से ही थी। निखिल राशि से बहुत प्यार करता था। उन दोनों के बीच में इतना प्यार था कि लोग तो उन्हें तोता और मैने की जोड़ी कहते थे। दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे थे। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि दोनों के बीच में दूरियां आना शुरू हो गई। आज जब निखिल ऑफिस गया तो सभी के मुंह पर एक ही बात थी, निखिल भाभी जी क्या गाना गाती हैं, सच में कितनी मीठी आवाज़ है। भाभी जी क्या सुरीला गाना गाती हैं, बुरा मत मानना निखिल, भाभी जी ने तो तुझे भी पीछे छोड़ दिया। अरे वही इतना मीठा गाना गाती हैं कि तेरी आवाज़ तो उनके आगे फीकी पड़ गई, तू तो भाभी जी से हार गया। तभी पंकज आता जो निखिल के ऑफिस में ही काम करता था। वही कहता, अरे यह तो देखो भाभी जी तो फेमस हो गई, भाभी जी की आवाज़ दुनिया में गूंज रही है। कल भाभी जी का वीडियो बनाया था ना गाना गाते हुए, वही तो लोगों को बहुत पसंद आया और इतना पसंद आया कि अभी तक सौ मिलियन से भी ज़्यादा लोग उसे देख चुके हैं। निखिल तू तो बहुत खुश होगा ना, पंकज ने निखिल से कहा। निखिल भी मुस्कुराते हुए कहता, हाँ मैं बहुत खुश हूँ। पर निखिल सच में खुश था या नहीं, यह तो निखिल ही जानता था। आज शाम को जब निखिल ऑफिस से घर गया तो राशि कहती, निखिल यह तो देखो, यह वीडियो कितनी फेमस हो गई है, मेरी आवाज़ के सभी दीवाने हो गए हैं। निखिल हल्की सी मुस्कान के साथ कहता, देख लिया था ऑफिस में, पता चल गया है।
निखिल को राशि की तारीफ से कोई बुराई नहीं थी, वह खुद राशि की बहुत तारीफ करता था, लेकिन जो तारीफ आज राशि की हो रही थी वह खुद अपनी चाहता था और उसे वही तारीफ नहीं मिली, इसलिए वह कहीं ना कहीं राशि से जल रहा था और निखिल खुद इस बात से अनजान था। राशि कहती, निखिल मैं बहुत खुश हूँ और यह सब आपकी वजह से हुआ है। यदि आप मुझे गाना गाने के लिए नहीं कहते तो मैं तो इतना सुंदर गाना ही नहीं गा पाती और मेरा हुनर किसी को पता ही नहीं चलता। आप सच कह रहे थे, अपना टैलेंट छुपा कर नहीं रखना चाहिए। निखिल अपने गुस्से को शांत करते हुए कहता, अब खाना मिलेगा, भूख लग रही है। राशि, सॉरी, मैं अभी खाना गर्म कर कर लाती हूँ। निखिल खाना खा रहा था और राशि उससे बातें कर रही थी, लेकिन निखिल राशि की किसी भी बात का जवाब नहीं दे रहा था और खाना खाने के बाद कहता, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, जाकर सोता हूँ। राशि कहती, क्या हुआ निखिल, मैं अभी आपके लिए अदरक वाली चाय बना देती हूँ, आपका सिर दर्द चला जाएगा। निखिल कहता, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, दवाई लगाकर सो जाता हूँ तो कल सुबह तक ठीक हो जाएगा, कहकर वहाँ से चला जाता। राशि सोचती, निखिल को क्या हुआ, आज के पहले तो ऐसा व्यवहार नहीं किया था। फिर थोड़ी देर में उसके मन में ख्याल आता, क्या हुआ होगा, एक तो सिर दर्द हो रहा था और मैं भी अपनी बकवास से उन्हें पकाती जा रही थी। ऑफिस में काम जाता होगा, कहीं बॉस ने तो कुछ नहीं कह दिया। उसके मन में कई सवाल उठ रहे थे। दूसरे दिन राशि निखिल को चाय देते हुए कहती, अब सिर दर्द कैसा है? निखिल, अब ठीक हूँ। तभी उनके गेट की बेल बजती। राशि, मैं देखती हूँ, कहकर दरवाज़ा खोलने चली जाती। दरवाजे पर निखिल के दोस्त की पत्नी और उसके साथ एक व्यक्ति थे। निखिल की दोस्त की पत्नी श्वेता राशि से कहती, आपने तो धूम मचा दी, रातों रात फेमस हो गई। राशि, thank you. और वह बताती कि यह मेरे अंकल हैं, एक म्यूजिक एल्बम बनाना चाहते, इन्हें आपकी आवाज़ कुछ ज़्यादा ही पसंद आई है तो आपके लिए ऑफर लेकर आए हैं, क्या आप इनके म्यूजिक एल्बम में गाना गाएंगी? राशि खुशी से निखिल की तरफ देखने लगती। तभी श्वेता कहती है, निखिल की तरफ क्या देख रही है, थोड़ी ना निखिल भैया मना करेंगे, हाँ कह दो, ऐसे ऑफर बार बार नहीं मिलते हैं। क्यों निखिल भैया? निखिल, हाँ जैसा राशि को ठीक रखे, मुझे ऑफिस जाने में देर हो रही है, मैं ऑफिस जाता हूँ, कहकर चला जाता। निखिल के ऑफिस जाने से राशि के चेहरा उदास हो जाता, क्योंकि अभी तो टाइम भी नहीं हुआ था ऑफिस जाने का। तो श्वेता कहती, अब क्या सोच रही है? राशि कहती, मैं आपको फ़ोन कर कर बताती हूँ। राशि दिन भर यही सोचती, आखिर निखिल को क्या हुआ है, वह मुझसे अच्छे से बात क्यों नहीं कर रहे हैं। बहुत देर हो चुकी थी, रात के बारह बज चुके थे और निखिल घर पर नहीं आया। राशि बहुत घबरा रही थी और निखिल का फ़ोन भी स्विच ऑफ आ रहा था। राशि को समझ में नहीं आ रहा था वह क्या करे। तभी वह निखिल के एक दोस्त को फ़ोन कर कर पूछती, क्या निखिल आपके साथ हैं? निखिल का दोस्त कहता है, नहीं भाभी जी।
क्यों, क्या हुआ? निखिल अभी तक घर पर नहीं आया? वही तो आज ऑफिस से भी जल्दी चला गया था। मैंने पूछा तो कह रहा था तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, घर पर जाकर आराम करता हूँ। राशि कहती, लेकिन भैया अभी तक तो वही घर पर ही नहीं आए। तभी गेट की बेल बजती। राशि जल्दी से जाकर दरवाज़ा खोलती तो दरवाजे पर निखिल था। निखिल को देखकर राशि की सांस में सांस आती और वही निखिल से पूछती, आप कहाँ चले गए थे? निखिल गुस्से में कहता, अब कहीं आने जाने के पहले भी तुमसे परमिशन लेनी पड़ेगी क्या? राशि, मेरा वही मतलब नहीं था। निखिल गुस्से में कहता, बहुत अच्छे से जानता हूँ तुम्हारा मतलब क्या था। अब तुम फेमस हो गई हो तो मुझे नीचा दिखाओगी? राशि कहती, अब आप शांत हो जाइए, मैं खाना लगा देती हूँ। निखिल, कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे भूख नहीं लगी है, कहकर अपने कमरे में चला जाता और राशि की आंखों से आंसू बहने लगते। वह समझ चुकी थी कि निखिल को मेरा गाना गाना पसंद नहीं और वही नहीं चाहते कि मैं म्यूजिक एल्बम में गाना गाऊं। तभी वही श्वेता को फ़ोन करती और फ़ोन कर कर कहती कि आप अपने अंकल से मना कर देना, मैं गाना नहीं गा पाऊँगी, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। श्वेता कहती, पागल हो गई है क्या, इतना अच्छा मौका खो देगी? राशि कहती, कुछ खोना ही तो नहीं चाहती, इसलिए तो मना कर रही हूँ। श्वेता, क्या मतलब? राशि, कुछ नहीं, बस आप मना कर देना। श्वेता, एक बार और सोच ले। राशि, अब नहीं सोचना, कहकर फ़ोन रख देती। दूसरे दिन राशि और निखिल आपस में बात नहीं करते। निखिल भी शांति से नाश्ता कर कर ऑफिस चला जाता और ऑफिस में जाकर निखिल का दोस्त पंकज निखिल से कहता, तू भाभी जी को समझाता क्यों नहीं, इतना अच्छा मौका गवा रही हैं। निखिल कहता, कैसा मौका? पंकज तू भी कमाल करता है, तुझे कुछ पता ही नहीं। अरे मेरी पत्नी श्वेता आई थी ना तुम्हारे घर पर अपने अंकल को लेकर, वही म्यूजिक एल्बम बना रहे हैं, तो भाभी जी से गाना गाने के लिए कहा था। निखिल, हाँ तो? पंकज, तो क्या भाभी जी ने मना कर दिया गाना गाने से? निखिल को यही सुनकर आश्चर्य होता और वही पंकज से कहता है, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, यही राशि का फैसला है, उसे गाना गाना होगा तो गाएगी, नहीं गाना होगा तो नहीं गाएगी। पंकज कहता, तू कैसी बातें कर रहा है, तुझे भाभी जी को समझाना चाहिए। निखिल कहता, परेशान मत कर मुझे, मेरा काम करने दे। तभी समीर आता और वही निखिल से कहता, कल तू कहाँ गया था? मुझसे कह रहा था तबीयत ठीक नहीं है और भाभी जी का रात को बारह बजे फ़ोन आया था, वही कह रही थी कि तू अभी तक घर पर नहीं आया, फिर कहाँ गया था? जानता है कितना घबरा गई थी वह। निखिल चिल्ला कर कहता, क्या मुझे तुम सबको सब कुछ बताना जरूरी है? जब से आया हूँ परेशान कर रहे हो, सवालों की लाइन लगा कर रखती है तुम सबने। अरे तुम सब अपने काम से मतलब रखो, मुझे मेरे काम से मतलब रखने दो, परेशान हो गया हूँ हर किसी को जवाब देते देते। और गुस्से में घर पर चला जाता है। निखिल घर पर जाकर देखता कि राशि अपनी दीदी से फ़ोन पर बात कर रही है। कह रही थी, नहीं दीदी, जब निखिल को ही पसंद नहीं मेरा गाना गाना तो मैं कैसे गा सकती हूँ, और मेरी खुशी में जब मेरे पति मेरे साथ नहीं होंगे तो वह खुशी मेरे किस काम की। कहीं निखिल मुझसे दूर ना हो जाए। मेरे लिए तो सबसे बड़ी खुशी मेरे पति हैं, मैं उन्हें खोना नहीं चाहती। निखिल को पसंद नहीं मेरा गाना गाना, तो मैं आज के बाद कभी गाना ही नहीं गाऊंगी। म्यूजिक एल्बम क्या, मैं उनके लिए तो बड़े से बड़ा ऑफर छोड़ सकती हूँ। आखिर मेरी ज़िंदगी मेरे निखिल से है, मैं अपने पति को कैसे छोड़ सकती हूँ। उनके लिए तो मैं बड़ी से बड़ी खुशियाँ छोड़ सकती हूँ, लेकिन अपने पति को नहीं। यह सब पीछे खड़ा हुआ निखिल भी सुन रहा था और राशि की बातें सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते और वही सोचता, मैं कितना स्वार्थी हो गया था। और वही राशि के पास जाता और आंखों में आंसू लिए उससे कहता, राशि मुझे माफ़ कर दो। निखिल को रोता हुआ देख राशि घबरा जाती और उससे पूछती, निखिल क्या हुआ आपको, आप रो क्यों रहे हैं? निखिल, अपनी मूर्खता पर रो रहा हूँ। तुम मेरे लिए गाना गाना छोड़ सकती हो और मैं तुम्हारी थोड़ी सी तारीफ नहीं सुन सका। क्यों? क्योंकि जो स्थान आज तुम्हें मिल रहा है वही मैं चाहता था। मैं चाहता था कि मैं किसी फिल्म में, किसी म्यूजिक एल्बम में गाना गाऊं, लोग मुझे भी पहचाने, और वही ऑफ़र मुझे नहीं मिला और तुम्हें मिल गया तो मैं तुमसे जलने लगा, तुम्हारी उन्नति से मुझे तकलीफ होने लगी। कितना स्वार्थी हूँ मैं। मैं बहुत बुरा हूँ, बहुत बुरा पति हूँ मैं, मुझे माफ़ कर दो राशि। राशि निखिल से हंसते हुए कहती, निखिल आप बहुत अच्छे हैं, दुनिया के बेस्ट पति हैं आप, और जो मैं आज हूँ वही सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से ही तो हूँ। निखिल कहता, तो तुमने मुझे माफ़ कर दिया? राशि, माफ़ी मांगने की ज़रूरत ही क्या है। निखिल, तो फिर तुम अभी श्वेता भाभी को फ़ोन करो और उनसे कहो कि तुम गाना गाने के लिए तैयार हो। राशि, रहने दीजिए निखिल, उसकी क्या ज़रूरत है। निखिल, तो तुमने अभी तक मुझे माफ़ नहीं किया। राशि, ऐसी बात नहीं है। निखिल, तो तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं। राशि, आप क्या कह रहे हैं? निखिल, तो फ़ोन करो। राशि श्वेता जी को फ़ोन करती और कहती, मैं गाना गाने के लिए तैयार हूँ। श्वेता कहती, ये हुई ना कोई बात, चल मैं अभी अंकल को फ़ोन कर कर बता देती हूँ। अब राशि और निखिल दोनों की आंखों में आंसू बहते जा रहे थे, वह आंसू खुशी के थे।
उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की ये कहानी आप सभी को पसंद आई होगी। यदि कहानी पसंद आई है तो शेयर जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलती रहेंगी नई नई कहानियाँ देखने के लिए। Thanks for watching.